शीतकालीन सत्र लगातार हंगामे की भेंट चढ़ रहा है। विपक्ष की मांग है कि जितने भी बारह सांसद जो निलंबित किए गए हैं उनका निलंबन वापस लिया जाए और किसानों के जो तमाम मुद्दे थे उस पर चर्चा की जाए। हमारे साथ लोकसभा से सांसद हैं sunil kumar pintu जी। सर, विपक्ष मांग कर रहा है चर्चा की और जो निलंबित सांसद है उनका निलंबन वापस लिया जाए, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, विपक्ष सिर्फ हंगामा करना जानता है, विपक्ष चर्चा के लिए कभी तैयार नहीं है। जब तीनों बिल वापस हो रहे थे और लगातार माननीय स्पीकर साहेब अधीर रंजन जी से लेकर सभी माननीय को कह रहे थे कि आप अपने सीट पर जाइए, चर्चा करिए, हम चर्चा के लिए तैयार हैं। उन्होंने कोई चर्चा करने के लिए तैयार नहीं हुए, बिल वापस हुआ। आपको अच्छी तरह याद होगा कि अगस्त महीने में इसी पार्लियामेंट की गरिमा को उन्होंने ठेस पहुंचाया था। राज्यसभा में अंदर में ये जो भी निलंबित हुए हैं माननीय सदस्यगण, इन लोगों ने जो आचरण वहां पर किया था वो मर्यादा को का उल्लंघन करते हुए संवैधानिक व्यवस्था को तार तार किया था, जिसके कारण उनको निलंबित किया गया है। और आज जब चर्चा हो रही है पार्लियामेंट के अंदर में कोविड के ऊपर, फिर से जो तीसरी लहर आ रही है, सरकार तो हर मुद्दे पर हर चीज़ के लिए चर्चा के लिए तैयार बैठी है। विपक्ष चर्चा से घ-, नहीं चाहती है, सिर्फ हंगामा करके किसी तरह सरकार के किए जा रहे कार्यों को उस पर वो बाधा पहुंचा रही है।
सर, कृषि कानून बिल तो वापस ले लिया गया, जनता दल जो एमएसपी पर गारंटी कानून है उसे कैसे देखती है? आपको क्या लगता है आपकी पार्टी को कि अगर एमएसपी पर गारंटी का कानून आता है तो कितने फ़ायदेमंद रहेगा?
देखिए, एमएसपी पर कानून तो फायदेमंद है, परंतु ये किसी भी देश, दुनिया के किसी भी देश के सरकार के बूते से बाहर है कि सभी फसल एमएसपी पर खरीद हो सके। सरकार खरीद उतना ही अ-, अनाज को करती है जितना उसको पीडीएस में देना हो, रिजर्व रखना हो और देश में किसी के प्रकार के संकट ना आ जाए उसके लिए जो रिजर्व रखा जाता है उतना ही खरीद कर सकती है। नहीं तो अगर सारा, अ, एमएसपी पर ही अगर काम होगा तो अन्य कार्य को भी रोक देना पड़ेगा।